नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Daily editorial discussion 22 September 2022। तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। One is a risky new status quo. ये आर्टिकल बेसिकली एलएसी क्राइसिस से रिलेटेड है। ये बता रहा है ऑथर कि एलएसी क्राइसिस की वजह से इंडिया का जो फोकस है वो वेस्टर्न बॉर्डर और इंडियन ओशन रीजन से हट गया है। अब पेट्रोलिंग पॉइंट 15 में से डिसएंगेजमेंट हो चुका है तो इंडिया के लिए अभी एक अपॉर्चुनिटी है। इंडियन ओशन रीजन के ऊपर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा क्योंकि चाइना का जो थ्रेट है इंडियन ओशन रीजन से भी हो सकता है। तो अच्छा आर्टिकल है, इसमें कुछ अच्छे अच्छे पॉइंट्स है इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव में, वो डिस्कस करेंगे। फिर failure of fire safety norms, Telangana में रिसेंटली जो फायर एक्सीडेंट हुआ उसके बारे में एक आर्टिकल है दोस्तों। उस बिल्डिंग में फायर सेफ्टी नॉर्म्स को ठीक से नहीं फॉलो किया गया, तो उसके बारे में देखेंगे। फिर देखिए अगेन रशिया यूक्रेन क्राइसिस से रिलेटेड एक आर्टिकल है। इसमें बेसिकली व्लादिमीर पुतिन ने जो सेटबैक्स फेस किया है वार में उसके बारे में बताया हुआ है, और जो लेटेस्ट अनाउंसमेंट हुआ है उनकी तरफ से कि 3 लाख और ट्रूप्स को वो डिप्लॉय करेंगे, वो सब के बारे में है। तो ऐसा लग रहा है कि रशिया यूक्रेन वार जो है मोस्ट डेंजरस फेज में एंटर करने वाला है। फाइनली ट्रेड टैक्टिक्स करके एक आर्टिकल है। देखिए इंडिया का नया फॉरेन ट्रेड पॉलिसी आने वाला है कुछ ही दिनों में। तो करंट ट्रेड पॉलिसी में जो कॉन्स्ट्रेंट्स है, नया फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में क्या होना चाहिए, सबके बारे में हल्का सा बताया हुआ है। जब फॉरेन ट्रेड पॉलिसी आएंगे तब हम इन डिटेल में आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसलिए इस आर्टिकल को मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। तो तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम देखेंगे। पहला आर्टिकल ये रिस्की न्यू स्टेटस को, ये आर्टिकल बेसिकली एलएसी क्राइसिस से रिलेटेड है जो इंडिया और चाइना के बीच में चल रहा है। एलएसी क्राइसिस की वजह से इंडिया को क्या-क्या नुकसान हुआ है, चाइना कैसे इंडिया को मेजर इश्यूज में से डाइवर्ट किया है एलएसी क्राइसिस से, इस बारे में ऑथर इधर बता रहे हैं दोस्तों। तो वो क्या है हम डिस्कस करेंगे। देखिए आपको पता होगा रिसेंटली पेट्रोलिंग पॉइंट 15 में से कंप्लीट डिसएंगेजमेंट हुआ था, पर ध्यान रखना है पूरा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में से डिसएंगेजमेंट अभी भी नहीं हुआ है। Only Galwan valley, patrolling point 15 और कुछ एरियाज में से डिसएंगेजमेंट हुआ है। अभी भी अगर आप देखोगे डपसांग प्लेन्स में 50,000 से ज्यादा ट्रूप्स डिप्लॉयड है इंडिया और चाइना की तरफ से। पेट्रोलिंग पॉइंट 15 में से डिसएंगेजमेंट होने से पहले इंडिया और चाइना के बीच में कुछ पॉइंट्स में एग्रीमेंट हुआ था, जैसे कि एक बफर जोन क्रिएट किया जाएगा जहां पे इंडियन फोर्सेस और चाइनीज फोर्सेस नहीं जाएंगे। अब इससे इंडिया एक डिसएडवांटेजेस पोजीशन में आ गया है दोस्तों, क्योंकि देखिए जहां पे ये बफर जोन क्रिएट किया है ना, वो पहले इंडिया के पास था, इंडियन फोर्सेस उधर पेट्रोलिंग करते थे। तो ये बफर जोन बनाने से इंडिया का जो पेट्रोलिंग एरिया था वो अभी बफर जोन बन गया, तो इधर इंडिया एक डिसएडवांटेजेस पोजीशन में आ गया ना। तो ये एलएसी क्राइसिस के दौरान इंडिया और चाइना बॉर्डर एरियाज में basically line of actual control के आसपास कई सारे परमानेंट मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर्स क्रिएट किया है। कंपैरेटिवली चाइना इधर एडवांटेजेस पोजीशन में, क्योंकि चाइना ने ज्यादा ही इंफ्रास्ट्रक्चर्स क्रिएट किया है like roads, helipads, communication nodes etcetera. इससे और एक प्रॉब्लम ये हो सकता है दोस्तों, हमारा अरुणाचल प्रदेश को तो चाइना बहुत पहले से क्लेम कर रहा है, अब इतने सारे मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर्स इन्होंने जो क्रिएट करके रखा है अभी ये एलएसी क्राइसिस के चक्कर में, इस वजह से अरुणाचल प्रदेश के लिए इनका जो क्लेम है या डिमांड है ये फ्यूचर में और स्ट्रॉन्ग हो सकता है। और एक प्रॉब्लम ये हो सकता है दोस्तों, इतना ज्यादा मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर्स एलएसी के दोनों साइड में दोनों कंट्रीज ने जो डेवलप करके रखा है अभी, इस वजह से आगे कभी छोटा मोटा कॉन्फ्लिक्ट भी होगा ना, वो एक लार्ज मिलिट्री स्टैंड ऑफ में रिजल्ट कर सकता है, है कि नहीं? अभी तक ज्यादा मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर्स नहीं थे, इसलिए जब भी कुछ कॉन्फ्लिक्ट वगैरह होता था तो वो उधर ही खत्म हो जाता था, बाद में दोनों कंट्रीज के बीच में डिस्कशंस वगैरह होते थे। पर अभी हाल ऐसा नहीं है, दोनों साइड में मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर्स बहुत ज्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है वो यूज करेंगे, इस वजह से एक लार्ज मिलिट्री स्टैंड ऑफ में ये रिजल्ट कर सकता है। और एक इश्यू ये है दोस्तों, पिछले दो साल से हमारा पूरा जो फोकस है वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में है। जब से गैलवन वैली क्लैशेस वगैरह हुआ है, हमने हमारा पाकिस्तान फेसिंग स्ट्राइक कॉर्प्स को भी रीअसाइन किया था चाइनीज बॉर्डर में। हमने newest artillery, fighter jets, drones वगैरह चाइनीज बॉर्डर में लेके गया है। तो इस वजह से हमारा जो वेस्टर्न बॉर्डर है वो थोड़ा वल्नरेबल है अभी। हमें एक चीज हमेशा ध्यान रखना है कि हमारा लाइन ऑफ कंट्रोल में तो हमेशा थ्रेट है पाकिस्तान की तरफ से, पर अब हमारा पूरा ध्यान जो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में हो गया है। इस वजह से हमारा जो लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास जो एरिया है वो वल्नरेबल हो चुका है, ये हमारे लिए रिस्क है। अब ये चाइना की एक स्ट्रैटेजी भी हो सकता है दोस्तों। चाइना एक्चुअली हमारा पूरा ध्यान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में लेके आ रहा है और इसमें वो सक्सेसफुल भी है, क्योंकि हमने कई सारे ट्रूप्स को, कई सारे वेपन्स, इक्विपमेंट्स वगैरह अभी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में डिप्लॉय करके रखा हुआ है। इस वजह से ऑब्वियस सी बात है हमारा लाइन ऑफ कंट्रोल थोड़ा सा वल्नरेबल हो चुका है। अब पाकिस्तान और चाइना के बीच में रिलेशंस अच्छा है, दोनों दोस्त हैं, तो दोनों प्लान करके भी ये कर रहा हो, है कि नहीं? अब ये सबको छोड़ के और एक मेजर इशू ये है दोस्तों, India has not significantly improved its capabilities on posture in the Indian Ocean region. Indian Ocean region में हमारी जो कैपेबिलिटीज है, पोस्टर है, उसे पिछले दो ढाई साल से इंडिया इंप्रूव नहीं किया है। वेरास इंडियन ओशन रीजन हमारे लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी होना चाहिए। आज के जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस देखते हुए इंडियन ओशन रीजन को भी सिक्योर करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पर पिछले दो साल से बेसिकली जब से ये एलएसी क्राइसिस शुरू हुआ है, हमने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया है इंडियन ओशन रीजन में। वैसे आपने रिसेंटली न्यूज में सुना होगा कि हमने यूएस ओरिजिन नेवल हेलीकॉप्टर्स खरीदा है हमारे इंडियन ओशन रीजन को प्रोटेक्ट करने के लिए, हमारा न्यू एयरक्राफ्ट कैरियर कमीशन हुआ है, ये सब तो ठीक है, पर ये सब के लिए प्लान्स एक्चुअली एलएसी क्राइसिस शुरू होने से पहले ही हुआ था। समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूं? एलएसी क्राइसिस शुरू होने के बाद हमने इंडियन ओशन रीजन के लिए ज्यादा कुछ किया नहीं है, जबकि हमें करना चाहिए था।
क्योंकि अगर आप देखोगे इंडियन ओशन रीजन में भी हमारे लिए थ्रेट है, जैसे कि श्रीलंका में चाइनीज ऑन्ड पोर्ट्स वगैरह है, हम्बनटोटा पोर्ट के बारे में आपको पता होगा। तो इंडियन ओशन रीजन में भी हमारी कैपेबिलिटीज को इंप्रूव करना जरूरी है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑथर इधर क्या बता रहा दोस्तों, इंडियन ओशन रीजन में हमें हमेशा एक स्ट्रैटेजिक प्रेजेंस एस्टैब्लिश करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि आप सबको पता है एशिया में दो मेजर पावर्स है, वन इज इंडिया, दूसरा चाइना है। अब चाइना अपना पावर तो एस्टैब्लिश करके रखा हुआ है, इन्फ्लुएंस है उनका, ये बात आपको पता है। अब इंडिया को भी एशिया में इस पावर को बैलेंस करके रखना है, इसके लिए इंडियन ओशन रीजन में हमेशा इंडिया एक प्रोमिनेंट रोल प्ले करना चाहिए। तो इसके लिए हमें हमेशा एक्टिवली रहना पड़ेगा, हमारी जो स्ट्रैटेजिक प्रेजेंस है वो हमेशा एस्टैब्लिश करना पड़ेगा, मतलब ताकि दूसरे कंट्रीज को ये लगे इंडियन ओशन रीजन को इंडिया डोमिनेट कर रहा है। अगर आप कुछ नहीं करोगे, ठंड बैठोगे, तो ऑब्वियस सी बात है दूसरे कंटेंडर्स आएंगे, है कि नहीं? तो as far as India is concern, India को अपना स्ट्रैटेजिक प्रेजेंस हमेशा एस्टैब्लिश करके ही रखना पड़ेगा, कि ये पूरी दुनिया को बता के रखना पड़ेगा कि इंडियन ओशन रीजन का बाप हम हैं। अगर आप दूसरे एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होके इंडियन ओशन रीजन को इग्नोर करोगे, ये हमारे लिए सही नहीं होगा। अगर एशिया में पावर को बैलेंस करना है चाइना के साथ, तो इंडियन ओशन रीजन का जो डोमिनेशन है वो हमारे पास होना चाहिए। तो देखिए अब तो पेट्रोलिंग पॉइंट 15 में से तो डिसएंगेजमेंट हो चुका है, ओनली डपसांग प्लेन्स में अभी के हिसाब से फोर्सेस डिप्लॉयड है। तो इंडिया थोड़ा बहुत टाइम बचा सकते हैं, फोर्सेस बचा सकते हैं। तो अब इंडिया के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, दूसरे एरियाज में भी ध्यान लगाना चाहिए, जैसे कि इंडियन ओशन रीजन में इंडिया का ध्यान होना चाहिए, इंडिया को लॉन्ग टर्म मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन करना चाहिए और अपना जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है इंडियन ओशन रीजन में उसे मेंटेन करना चाहिए। फाइनली ये एलएसी क्राइसिस इंडिया को एक रॉन्ग लेसन सिखा सकते हैं। वो क्या है? That the short term expedient of greater readiness is enough to see off the Chinese threat. इसका मतलब क्या है? देखिए इंडिया और चाइना के बीच में एलएसी क्राइसिस एक्चुअली कब शुरू हुआ था? 2020 में हुआ था, प्रिसाइसली गैल्वन वैली क्लैशेस से शुरू हुआ था। अब 2022 हुआ है। इन दो साल में एलएसी क्राइसिस में काफी कुछ डेवलपमेंट्स हुआ था, ये सब आपको मालूम है। पर देखिए दोस्तों, एलएसी में चाइना ने जितने फोर्सेस डिप्लॉय किए, वेपन्स डिप्लॉय किए, आर्टिलरीज डिप्लॉय किए, उतना तो इंडिया भी डिप्लॉय किए थे ना। तो बेसिकली एक फुल फ्लेज्ड वार के लिए इंडिया भी तैयार था, चाइना भी तैयार था। तो इसका मतलब यह है केवल दो साल में इंडिया कंप्लीटली रेडी हो गया था चाइना के अगेंस्ट एक वार लड़ने के लिए। तो बेसिकली इधर शॉर्ट टर्म रेडीनेस काम आया, केवल दो साल में हमने अपने आप को प्रिपेयर किया चाइना को काउंटर करने के लिए। पर यह स्ट्रैटेजी इंडियन ओशन रीजन में चलने वाला नहीं है, क्योंकि इंडियन ओशन रीजन काफी बड़ा है, एलएसी जैसा नहीं है। अगर इंडियन ओशन रीजन में चाइना की तरफ से थ्रेट आएंगे तो हमें पूरी तरह प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा और वो प्रिपरेशन अभी से शुरू करना पड़ेगा। अभी से नहीं, काफी पहले से हमने शुरू किया था, वो कंटिन्यू रखना पड़ेगा। बेसिकली लॉन्ग टर्म ग्रोथ चाहिए दोस्तों, हमारी कैपेसिटी को हमें बढ़ाना पड़ेगा। तो इसके लिए कोहेरेंट स्ट्रैटेजिक असेसमेंट्स की जरूरत है एंड पॉलिटिकल will की जरूरत है।
अगला है the failure of fire safety norms. ये article basically Secunderabad fire accident से रिलेटेड है, जो सितंबर 12 को सिकंदराबाद तेलंगाना में हुआ था, जिसमें 8 लोगों का डेथ हुआ था। तो author of the article V Swathi ये बोल रही है दोस्तों, इलीगल बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स की वजह से ये फायर एक्सीडेंट हुआ था। देखिए, ये केवल सिकंदराबाद का प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, आप सबको पता होगा हमारे देश में मेजोरिटी ऑफ बिल्डिंग्स जो है वो प्रॉपर तरीके से फायर सेफ्टी नॉर्म्स को या फिर बेसिक बिल्डिंग नॉर्म्स को फॉलो नहीं करते हैं, जिस वजह से काफ़ी बार इस तरह के डिजास्टर्स होते हैं और उसमें इनोसेंट लोगों का डेथ होता है। तो इसके लिए हमारा करप्टेड सिस्टम रिस्पॉन्सिबल है दोस्तों। हमारे जो करप्टेड पॉलिटिशियंस है, ब्यूरोक्रेट्स है, इंजीनियर्स है, वो सारे रिस्पॉन्सिबल है। सिकंदराबाद में पिछले 6 महीने में ये सेकंड इंसिडेंट है दोस्तों। 6 महीने पहले भोईगुड़ा में इसी तरह एक फायर एक्सीडेंट हुआ था जिसमें 12 लोगों का डेथ हुआ था। रीसेंट इंसिडेंट में फायर एरप्ट हुआ था बेसमेंट ऑफ द स्ट्रक्चर से एंड उधर से धुआँ उठा, पूरा होटल को एनवेलप किया अपर फ्लोर्स में। उधर जितने गेस्ट थे वो सब चौक हो गया, उनमें से 8 लोगों का डेथ भी हो गया। देखने की बात यह है दोस्तों, basement was unauthorised as also the top floor of the building. तो basement and top floor of the building unauthorised था, both of which represented gross deviations from the plan sanctioned by the civic body. देखिए, जब भी आप एक बिल्डिंग का प्लान बनाते हो, उस प्लान का अप्रूवल लेना पड़ता है लोकल सिविक बॉडी से। तो लोकल सिविक बॉडी ने बिल्डिंग प्लान जो अप्रूव किया था उसे डिविएशंस था एक्चुअल बिल्डिंग में, बेसमेंट और टॉप फ्लोर ऑथराइज नहीं किया हुआ था। इंसिडेंट के बाद रीजनल फायर ऑफिसर का रिपोर्ट के हिसाब से बिल्डिंग में सेवरल इरेगुलरिटीज थे, जैसे कि absence of setback spaces and escape routes. Multi storied building में जब भी कोई फायर एक्सीडेंट्स वगैरह होता है तो लोगों को बचने के लिए एक एस्केप रूट होना चाहिए, वो नहीं था बिल्डिंग में। फायर फाइटिंग इक्विपमेंट काम नहीं कर रहे थे। स्पाइरल स्टेयरकेस प्रोवाइडेड था एलिवेटर शाफ्ट के पास में। देखिए, आपने देखा होगा मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स में एलिवेटर के पास में एक स्टेयरकेस रहता है। अगर एलिवेटर काम नहीं करते या फिर एलिवेटर के अंदर फायर होता है तो ये स्टेयरकेस यूज करके लोग निकल सकते हैं। पर इधर जो स्टेयरकेस दिया हुआ था वो स्पाइरल स्टेयरकेस था। अब स्पाइरल स्टेयरकेस आपने देखा होगा ना, इस तरह राउंड राउंड रहते हैं, इसमें से लोग जल्दी नीचे नहीं उतर पाते हैं, तो वो भी एक प्रॉब्लम था। Basement utilised illegally for commercial purposes. Building का जो बेसमेंट था वो कमर्शियल पर्पसेस के लिए इलीगली यूज कर रहा था, बेसिकली कोई दुकान वगैरह लगाया होगा। फिर देखिए, किसी भी तरह का smoke management and emergency lighting का फैसिलिटी नहीं था, ठीक है। अब ये सारे फैसिलिटीज इस बिल्डिंग में नहीं होने का मेजर रीजन यह है दोस्तों, as per the Telangana fire services act 1999, only residential buildings above 18 metres height and commercial buildings above 15 metres height are obligated to seek fire safety clearances. देखिए, ये जो पर्टिकुलर बिल्डिंग था ना, ये 15 मीटर से ज़्यादा हाइट का नहीं था, इसलिए इनको फायर सेफ्टी क्लियरेंस लेने की जरूरत भी नहीं था, इसलिए ये सारे फैसिलिटीज नहीं थे और बिल्डिंग को अप्रूवल भी मिल गया। तो सबसे पहले इस लॉ को अमेंड करना पड़ेगा, क्योंकि इस लॉ के हिसाब से तो 15 मीटर से ऊपर जिस बिल्डिंग का हाइट है उन्हें फायर सेफ्टी क्लियरेंसेस लेने की जरूरत है, है कि नहीं? जबकि फायर एक्सीडेंट्स तो कोई भी बिल्डिंग में हो सकता है, जैसे कि अभी ये बिल्डिंग में हुआ। पर मेजर इश्यू ये नहीं है दोस्तों, बेसिक बिल्डिंग नॉर्म्स को भी फॉलो नहीं किया गया। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, इस बिल्डिंग का टॉप फ्लोर एंड बेसमेंट दोनों ऑथराइज्ड नहीं है। हमारे देश में न जाने कितने ऐसे बिल्डिंग्स है जिन्होंने बेसिक बिल्डिंग नॉर्म्स को फॉलो नहीं किया है। हम अक्सर न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं मेजर सिटीज़ में बिल्डिंग गिरने का, न जाने कितने लोगों का डेथ होता है। ये सब करप्टेड इंजीनियर्स की वजह से जो अप्रूवल देते हैं, है कि नहीं? इधर भी वही हुआ है दोस्तों। Enforcement is another key aspect with failure by civic authorities writ large. Enforcement नहीं होता है, रूल्स है, ऐसा नहीं रूल्स नहीं है, रेगुलेशंस है, पर इसका एनफोर्समेंट किसको करना है? ब्यूरोक्रेट्स को करना है। वो नहीं करते हैं ठीक से, पैसे खाते हैं। देखिए तेलंगाना में एक enforcement vigilance and disaster management करके एक ऑफिस बनाया गया under the Greater Hyderabad Municipal Corporation. इनका मेजर फंक्शन ये है फायर सेफ्टी को इंश्योर करना अलग-अलग बिल्डिंग्स में। अगर कोई बिल्डिंग में फायर सेफ्टी नॉर्म्स को फॉलो नहीं किया गया है उनके अगेंस्ट एक्शन लेना। पर आजकल ये जो enforcement vigilance and disaster management wing है दोस्तों, ये भी ठीक तरह से काम नहीं कर रहा है। जब ये फॉर्म हुआ था तब तो काफी हॉस्पिटल्स, पब्स के अगेंस्ट ये एक्शन लिए थे, पर आजकल केवल ये पेनाल्टीज इंपोज करते हैं इलीगल फ्लेक्सी बैनर्स के अगेंस्ट, बोर्ड्स के अगेंस्ट। इनका जो एक्चुअल काम है फायर सेफ्टी इंश्योर करना, ये तो ये नहीं कर। तो कुल मिला के ये केवल सिकंदराबाद का प्रॉब्लम नहीं है, इंडिया में आप कोई भी मेजर सिटीज में चले जाइए, उधर जो गवर्नमेंट अथॉरिटी होगा जिनका फंक्शन होगा फायर सेफ्टी नॉर्म्स को इंश्योर करना या फिर बिल्डिंग नॉर्म्स को इंश्योर करना, वो सब अपना फंक्शन ठीक तरह से काम नहीं कर रहा होगा, जिसकी वजह से इस तरह के डिसास्टर्स होते हैं और इनोसेंट लोगों का डेथ होता है दोस्तों। अथॉरिटीज को कुछ नहीं होता है, वो बस पैसे खाते हैं, सारे नॉर्म्स एंड रूल्स को बाईपास करवाते हैं। देखिए दोस्तों, ये सारे नॉर्म्स बनाए किस लिए हैं? फॉलो करने के लिए है ना। वैसे ये नॉर्म्स बनाने के पीछे भी तो मेहनत होगा, काफी सारे एक्सपर्ट्स बैठ के डेलिबरेट किए होंगे, स्टडी किए होंगे, तब जाके ऐसे नॉर्म्स बनाए होंगे। और इसे इंश्योर करवाना हमारे ऑफिसर्स का काम है। और जब तक हमारे ऑफिसर्स अपना काम प्रॉपर तरीके से नहीं करेंगे तो हमारे देश का जो फ्यूचर है वो क्वेश्चन मार्क बन के रह जाएंगे। अगला है a dangerous moment on Vladimir Putin troop mobilisation. देखिए इसके रिगार्डिंग एक आर्टिकल हमने डेली न्यूज में डिस्कस किया था। वैसे व्लादिमीर पुतिन का पहला प्लान यह था 1,50,000 ट्रूप्स को डिप्लॉय करेंगे यूक्रेन में, और उन्होंने सोचा था यूक्रेन को यही 1,50,000 ट्रूप से हराएंगे। पर देखिए Europe and United States of America से यूक्रेन को बैकअप तो मिल रहा है, ठीक है नहीं, पैसे मिल रहा है, इस वजह से रशिया को वो इजीली काउंटर कर पा रहा है। तो अभी रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन का अनाउंसमेंट आया है कि वो 3 लाख और फोर्सेस को डिप्लॉय करेंगे यूक्रेन में।
इस इन्वेशन में व्लादिमीर पुतिन को काफी सेटबैक्स फेस करना पड़ा। For example Kyiv and Kharkiv में इन्हें अपने ट्रूप्स को विड्रॉ करना पड़ा क्योंकि यूक्रेन की तरफ से रिटालिएशन बहुत हुआ था। और खार्किव ओब्लास्ट में रशिया को एक मेजर डिफीट भी सफर करना पड़ा क्योंकि यूक्रेन की तरफ से काउंटर ऑफेंसिव अटैक्स हुआ था। Now this setback seemed to have quickened Kremlin's move to consolidate its position in captured Ukrainian territories. तो अब पुतिन का प्लान यह है दोस्तों, ऑलरेडी जो टेरिटरीज को कैप्चर किया है जैसे कि लुहांस्क, डोनेट्स्क, खेरसन, सप्रोशिया, ये सब में रेफरेंडम कंडक्ट कराने का। वैसे दोस्तों देखिए, ये जो लुहांस्क, डोनेट्स्क, खेरसन, सप्रोशिया ये जैसे सिटीज में ऑलरेडी सेपरेटिस्ट रहते हैं जो यूक्रेन से अलग होना चाहता है, उन सेपरेटिस्ट को एक्चुअली रशिया हेल्प करना चाहता है एक इंडिपेंडेंट स्टेट बनाने के लिए, यूक्रेन से अलग होकर इंडिपेंडेंट स्टेट बनाने के लिए। तो अब पुतिन का प्लान ये है इन सारे एरियाज में रेफरेंडम कंडक्ट करवाने का। रेफरेंडम मतलब क्या है, उधर के सिटीजन्स को पूछा जाएगा कि आपको क्या चाहिए, आपको यूक्रेन के साथ रहना है या फिर इंडिपेंडेंट रहना है, इंडिपेंडेंट रहना है। तो ऑब्वियस सी बात है वो तो यही बताएंगे कि हमें इंडिपेंडेंट रहना है। तो व्लादिमीर पुतिन अभी एडवांस तो नहीं कर पा रहा है, तो अभी ये से प्लान बना रहा है कि जिन एरियाज को ऑलरेडी कैप्चर किया है उधर रेफरेंडम्स कंडक्ट करवा के काम निपटाने का। वैसे देखा जाएगा तो ये वार शुरू होके अब आठ महीने हो चुका है, अब तक रशिया अपने ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल नहीं कर पाया। उनका एक ऑब्जेक्टिव था यूक्रेन को डीमिलिटराइज करना, ये तो हो ही नहीं पा रहा है क्योंकि यूक्रेन को Europe and United States of America से कंटिन्यूसली सप्लाई मिल रहा है। और एक ऑब्जेक्टिव था यूक्रेन को नाटो ज्वाइन करने से रोकना, पर एक्चुअली देखा जाएगा तो नाटो तो और एक्सपांड हुआ है इस वार के दौरान ही। रिसेंटली फिनलैंड एंड स्वीडन को उन्होंने इंक्लूड किया एज मेंबर्स। अब नाटो के पर्सपेक्टिव से यह भी तो एक सक्सेस है ना, क्योंकि रशिया एंड यूक्रेन वार जो चल रहा है उसी दौरान उन्होंने फिनलैंड एंड स्वीडन को ऐड किया as NATO members, and Finland and Sweden दोनों रशिया से बॉर्डर शेयर करते हैं। तो इतने सारे battlefield setbacks, sanctions, geopolitical challenges ये सब फेस करने के बाद अब मिस्टर व्लादिमीर पुतिन को यह लग रहा है escalation is the way forward. पीछे हटने के बारे में व्लादिमीर पुतिन सोच नहीं रहा है और ट्रूप्स को डिप्लॉय करके वार को और एस्केलेट करने के बारे में सोच रहा है। But there is no certainty that a partial mobilization would produce quick results as and it could well trigger a cycle of escalation. पर देखिए दोस्तों, इस तरह पार्शियली मोबिलाइज करके रशिया कितना सक्सेसफुल होगा वो तो टाइम ही बताएगा। ऊपर से व्लादिमीर पुतिन ने यह भी अनाउंस किया है अगर रशियन टेरिटरी को कोई चैलेंज करेंगे हम न्यूक्लियर वेपन्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं करके। So all this means that the war is entering a far more dangerous phase. अब देखिए इस अनाउंस, ये तो पक्का है वार जो है अब एक मोर डेंजरस फेज में एंटर कर रहा है। तो दोस्तों that's it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice.